हाय एवरीवन, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ मेदू वड़ा की रेसिपी, जो कि एक South Indian डिश है। जब भी हम मेदू वड़ा बनाने की कोशिश करते हैं या कोई भी South Indian recipe बनाने की कोशिश करते हैं, उसमें इतना टाइम लगता है क्योंकि हमें उसमें दाल चावल को पूरी रात भिगोना पड़ता है, फिर उसे फर्मेंट करना पड़ता है। पर मैं आज लेकर आई हूँ आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंस्टेंट तरीका मेदू वड़ा बनाने का, जिसे देखकर आप हैरान हो जाएंगे। ऊपर से एकदम क्रिस्पी, अंदर से एकदम सॉफ्ट। तो कभी भी आपका मेदू वड़ा खाने का मन कर जाए तो आप इस तरीके से इसे फटाफट बना सकते हैं सिर्फ 10 मिनट में। और साथ ही मैं शेयर करूँगी एक स्पेशल चटनी।
हाय एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। मैं गीता वर्मा Geetakinnu Recipes में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ।
तो यहाँ पे सबसे पहले हम चटनी तैयार करेंगे मूंगफली की। तो यहाँ पे मैं ले रही हूँ 4 चम्मच ये भुनी हुई क्रश की हुई मूंगफली है। आप साबुत भी ले सकते हैं, तो आपके पास अगर भुनी हुई मूंगफली है तो वो ले लीजिए, अगर कच्ची है तो उसे भून लीजिए कढ़ाई में और उसके बाद यूज़ कर सकते हैं। साथ ही मैंने यहाँ पे 2 हरी मिर्च इसमें ऐड कर दी है और इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा हरा धनिया, 5-6 लहसुन की कलियाँ, नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, और यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ हाफ टी स्पून चाट मसाला। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। और साथ ही मैं यहाँ पे ऐड कर दूँगी थोड़ा सा पानी और इसे हम ग्राइंड कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारी चटनी बिल्कुल रेडी हो गई है, आपको दिखा देती हूँ। तो ये देखिए, बहुत ही मज़ेदार चटनी तैयार हो गई है। तो इसे मैं बाउल में निकाल लेती हूँ। तो आपने देखा कितना आसान है इस मूंगफली की चटनी को बनाना। अब इसमें एक सीक्रेट चीज़ मैं लगाने वाली हूँ, वो है इसका सीक्रेट तड़का, जो कि बहुत ही मज़ेदार लगता है। उससे इस चटनी का टेस्ट और भी ज़्यादा अच्छा हो जाता है। तो यहाँ पे सिर्फ एक छोटा चम्मच यानी 1 टीस्पून मैं ऑयल का इस्तेमाल कर रही हूँ। तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। इसमें हाफ टी स्पून मैं ऐड कर दूँगी ये मस्टर्ड सीड्स यानी सरसों के दाने, और इसे हमें पकने देना है जब तक ये अच्छे से चटक ना जाएँ। साथ ही मैं यहाँ पे ऐड कर दूँगी 2 साबुत लाल मिर्च और इसे भी हल्का सा पका लेंगे। अब मैं इसमें ऐड करूँगी 1 चुटकी हींग, क्योंकि हींग का जो फ्लेवर होता है उसमें एक तो खुशबू बहुत अच्छी आती है, साथ ही डाइजेशन के लिए बहुत अच्छा रहता है और अब हम इसमें लगा देते हैं ये तड़का और ये हमारी बहुत ही टेस्टी मूंगफली की चटनी तैयार हो गई है। एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको ये बहुत पसंद आएगी। आप किसी भी South Indian recipe के साथ इसे सर्व कर सकते हैं। तो ये तैयार हो गई हमारी मूंगफली की चटनी। फ़िलहाल इसे मैं साइड में रख देती हूँ। अब यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ Disano का एक्स्ट्रा olive oil, जो कि हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है। तो अपनी फ्राइंग में मैं इसे ही यूज़ करती हूँ क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा डाइट कॉन्शियस हूँ। अब यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ दो टेबल स्पून करीब ये एक्स्ट्रा light olive oil. आप इसकी जगह रिफाइंड भी यूज़ कर सकते हैं। तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे और एक टीस्पून मैं इसमें ज़ीरा ऐड कर रही हूँ। ज़ीरे को हल्का सा फ्राई होने देंगे। साथ ही मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ हाफ कप बारीक वाली सूजी। तो अभी जीरा फ्राई नहीं हुआ है तो मैं इसे थोड़ा सा फ्राई होने देती हूँ। उसके बाद मैं इसमें सूजी ऐड करूँगी। तो अगर आपके पास मोटी वाली सूजी है तो आप उसे मिक्सी में ग्राइंड कर सकते हैं। सूजी को हल्का सा पका लेंगे ऑयल में ताकि इसका जो कच्चापन है वो निकल जाए। अब मैं इसमें ऐड करूँगी हाफ कप चावल का आटा। अगर आपके पास चावल का आटा नहीं है तो आप मिक्सी में चावल को ग्राइंड करके उसे छान लीजिए, चावल का आटा तैयार हो जाएगा। इससे जो हमारा वड़ा है वो बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनेगा। सिर्फ सूजी में भी आप इसे बना सकते हैं, पर सूजी क्या करती है, ऑयल ज़्यादा अब्जॉर्ब करती है। यहाँ पे मैं ऐड करूँगी नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग और इसे थोड़ा सा भून लेंगे ताकि जो चावल है और सूजी है उसका कच्चापन निकल जाए। अब मैं इसमें पानी ऐड करूँगी एक कप। थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे और जैसे ही पानी आप ऐड कर देंगे देखेंगे सूजी जो पानी है वो उसको अब्जॉर्ब कर लेगी। यहाँ पे मैं आधा कप पानी और ऐड कर रही हूँ, तो टोटल मैंने यहाँ पे डेढ़ कप पानी इस्तेमाल किया है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस को मैं तेज़ कर दूँगी यहाँ पे। और धीरे धीरे आप देखेंगे ये जो मिक्सचर है वो ड्राई होना शुरू हो जाएगा, सूखना शुरू हो जाएगा, क्योंकि जो सूजी है चावल का आटा वो पानी अब्जॉर्ब कर लेता है। साथ ही मैं यहाँ पे काफ़ी सारा हरा धनिया ऐड कर रही हूँ, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट भी आता है और साथ ही जो वड़ा है वो देखने में भी अच्छा लगता है। आप इसकी जगह इसमें करी पत्ता भी इस्तेमाल कर सकते हैं बारीक काट के। यहाँ पे आप देख सकते हैं मिक्सचर बिल्कुल ड्राई हो गया है, इसने पानी को अब्जॉर्ब कर लिया है। अब ये देखिए कितना सॉफ्ट लग रहा है। तो यहाँ पे जो मिक्सचर है वो रेडी हो गया है। मैं गैस बंद कर देती हूँ और इसे प्लेट में निकाल लेती हूँ और ठंडा कर लेती हूँ। तो यहाँ पे हमें मिक्सचर को बिल्कुल ठंडा नहीं करना है, गुनगुना होना चाहिए। धीरे धीरे आप देखेंगे ये जो मिक्सचर होता है कई बार ड्राई हो जाता है। तो यहाँ पे मिक्सचर ड्राई हो गया है। मैंने इसमें थोड़ा सा मैं इसमें पानी मिलाऊंगी ताकि ये फिर से सॉफ्ट हो जाए। इसकी बॉल बना के अगर देखते हैं तो इसमें क्रैक्स आ रहे हैं।
तो इस तरीके के क्रैक्स नहीं आने चाहिए। यहाँ इसका मतलब जो ये मिक्सचर है वो ड्राई हो चुका है। अब मैं इसमें थोड़ी सी पानी की छींटें मारूँगी और इसे फिर से थोड़ा सा सॉफ्ट कर लूँगी। अगर आपको लगे कि इस तरह से क्रैक्स आ रहे हैं तो फिर से थोड़ा सा पानी मिलाइए और इसे पानी हल्का सा मार, छींटे मार के फिर से गूंद लीजिए। तो यहाँ पे मेरे को तीन से चार टेबल स्पून पानी लग गया है इसे सॉफ्ट करने में। अब मैं इससे वड़ा बना के चेक करती हूँ, काफ़ी सॉफ्ट हो गया है मिक्सचर। तो इस तरह से पेड़ा बनाएंगे, जितना बड़ा आपको वड़ा बनाना है, और बीच में इस तरह से गोल छेद कर देंगे उंगली की सहायता से। ये देखिए, अगर हल्का फुल्का क्रैक आ रहा है तो उसे इस तरह से ठीक कर लीजिए, बिल्कुल भी क्रैक्स ना आए और देखने में वड़ा अच्छा लगे, तो इसलिए इस तरह से स्मूथ कर लें। और बहुत मोटा नहीं रखेंगे, नहीं तो फिर ये अंदर से कच्चा रह जाएगा। सेम इसी तरीके से मैं फिर से एक वड़ा आपको बना के दिखाती हूँ। तो अच्छे से पहले तो इसे स्मूथ कर ले ताकि बिल्कुल भी क्रैक्स ना आए। और यहाँ पे मैं थोड़ा सा और बड़ा वड़ा बनाने वाली हूँ, तो जितने बड़े आपको पसंद हैं उतना ही बड़ा आपको बनाना है। तो ये देखिए थोड़े से साइड से क्रैक्स आ रहे हैं तो मैं इसे अच्छे से मसल लेती हूँ और फिर इस तरह से गोल छेद कर देंगे बीच में उंगली की सहायता से। देखिए हल्के फुल्के क्रैक्स नज़र आ रहे हैं, इसे भी मैं स्मूथ कर दूँगी। तो ये देखिए इस तरह से ये भी हमारा वड़ा तैयार हो गया है। इस तरह से सारे वड़े जितने भी हैं मैं तैयार कर लूँगी। तो काफ़ी सारे बन जाते हैं इस इतने मिक्सचर में। तो कभी आपके घर मेहमान आ जाए अचानक से तो इस तरीके से वड़ा बनाकर रख लीजिए और जब मेहमान आए तो उसे फ्राई करके आप सर्व कर सकते हैं। तो यहाँ पे सारे वड़े मैंने तैयार कर लिए हैं। अब चलते हैं इन्हें फ्राई करने की तरफ। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई में तेल गरम कर लिया है। बहुत अच्छे से तेज़ गरम आपको तेल करना है। अगर तेल कम गरम होगा तो ये जो वड़े हैं वो तेल पी जाएंगे और फट जाएंगे। तो तेल आपका तेज़ गरम होना चाहिए और तीन पीस से आपको ज़्यादा नहीं डालना। अगर ज़्यादा डाल देंगे तो भी तेल का टेम्परेचर कम हो जाएगा और ये फटने शुरू हो जाएंगे। इसलिए जितने कम हो उतने कम पीसेस एक बार में फ्राई करें और इसे मीडियम हाई फ्लेम पे आपको गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है। तो ये देखिए बहुत ही बढ़िया हमारे वड़े फ्राई हो गए हैं, ऊपर से एकदम क्रिस्पी, अंदर से सॉफ्ट। तो इस तरह से बाकी के जो वड़े हैं वो भी मैं फ्राई कर लूँगी। फ़िलहाल इसे मैं निकाल लेती हूँ टिश्यू पेपर पे, ताकि जितना भी इसमें ऑयल है वो भी टिश्यू पेपर अब्जॉर्ब कर ले। तो यहाँ पे मैं तीन पीस से ज़्यादा नहीं डालूँगी और ज़्यादा आपको भी नहीं डालना, अगर ज़्यादा डालेंगे तो फिर ये फट जाएंगे। और ये देखिए हमारा बहुत ही मज़ेदार मेदू वड़ा तैयार हो गया है झटपट से। तो ये बहुत ही बढ़िया बनते हैं, जब भी मेहमान आ जाए या आपका खाने का मन करे या बच्चे डिमांड करें तो आप इसे फटाफट बना सकते हैं। और ये लाजवाब चटनी मूंगफली की, जो कि इंस्टेंट चटनी है, कभी भी आप इसे बना के स्टोर करके भी रख सकते हैं। जब भी आपका मेदू वड़ा खाने का मन करे आप इस चटनी के साथ इसे खा सकते हैं।
अब मैं इसे आपको तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए, मेरा हाथ भी जल रहा है, इतना गर्म है। ऊपर से एकदम क्रिस्पी, अंदर से एकदम सॉफ्ट, बिल्कुल मेदू वड़ा का टेक्सचर है और खाने में भी वैसा ही है, बिल्कुल भी आपको पता ही नहीं चलेगा या किसी को भी आप खिलाते हैं तो वो पहचान नहीं पाएगा कि ये आपने दाल चावल से बनाया है या फिर सूजी से बनाया है। तो बहुत ही टेस्टी, एकदम मार्केट जैसा मेदू वड़ा अब आप घर पे बना सकते हैं सिर्फ 10 से 15 मिनट में। साथ ही ये बहुत ही मज़ेदार मूंगफली की चटनी जो कि आप स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो मेरे तो मुंह में आ गया पानी, मैं इसे खाने वाली हूँ। अगर आपके मुंह में पानी आ गया तो वीडियो को फटाफट लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, शेयर करें दूसरों के साथ। तो फिर मिलती हूँ नई वीडियो के साथ। Till then.